ये कौन सा शेयर है और आपको कौन सा कलर पसंद है उसके लिए?
सर इसमें हरा रंग मुझे बहुत पसंद है, स्टॉक का नाम है coal india. और <laughs> सर काला हुआ करता था, अब इसमें सिर्फ हरियाली दिखती है।
ये तो काला शेयर है।
किसी भी टाइम फ्रेम पे देख लो, कभी भी देख लो, स्टॉक में आपको सिर्फ तेजी देखने को मिलती है। और बढ़िया बात यह भी कि जिस प्रकार के डिविडेंड्स देता है अपने आप में काफ़ी आकर्षक है। अच्छा, सब जानते कि पहले स्टॉक में कभी भी परफॉर्मेंस नहीं आती थी, लेकिन अब कंपनी अगर आप देखें तो हर फ्रंट पर बहुत बढ़िया कर रही है। जो कोर ऑपरेशंस है वो तो बहुत अच्छे हो ही रहे हैं, अर्निंग्स में दिख रहा है, शेयर के भाव में दिख रहा है। और साथ में अगर आप देखें तो कंपनी अब फॉरवर्ड इंटीग्रेशन पर फोकस कर रही है, यानी इनकी जो दो सब्सिडरीज हैं ये आगे जाके पावर प्लांट लगाएंगी, तो इसकी नई शुरुआत हो रही है। कंपनी ने अपने आप को पूरा ट्रांजिशन कर लिया है।
बिल्कुल, लेकिन क्वार्टर थ्री में जैसे कि आपने देखा था कि सबसे बड़ा सहारा जो है ई ऑक्शन प्रीमियम से आया था, 117 परसेंट के आसपास था, लेकिन क्वार्टर फोर में देखें तो ये घटकर अब सिर्फ 40 परसेंट रहने की उम्मीद है। तो बड़ा चंक जो कंपनी का है वहाँ पे कमजोरी आती हुई नजर आ रही है, तो हो सकता है थोड़े ग्रोथ पे कंसर्न्स यहाँ पे देखने को मिले।
हाँ, लेकिन ग्रोथ में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है नो डाउट, लेकिन मैनेजमेंट खुद कह रहा है कि एफ आई ट्वेंटी फाइव में जो वॉल्यूम्स है इसमें अगर आप देखें तो नौ परसेंट की बढ़त देखने को मिल सकती है। और ये जो ई ऑक्शन भी घटे हैं ना, अगर इसके प्रीमियम जो घटे हैं, लेकिन अगर वॉल्यूम्स बढ़ गई तो ये चीज़ कॉम्पनसेट हो जाएगी, तो यहाँ पर फोकस रखना चाहिए।
लेकिन मैनेजमेंट ने अपने गाइडेंस को भी घटाया है एफ आई ट्वेंटी फोर के। यहाँ पे वॉल्यूम गाइडेंस को देखें तो एक परसेंट से घटाते हुए दिखे, तो एफ आई ट्वेंटी फोर के तो कंसर्न्स अभी सॉर्ट आउट हुए नहीं है, एफ आई ट्वेंटी फाइव तो दूर है, लेकिन जो वॉल्यूम गाइडेंस का कट आया और प्रीमियम जो ई ऑक्शन प्रीमियम है वहाँ पर भी हमने नरमी देखी है, तो दोनों का इम्पैक्ट आपको कंसोल लेवल पे देखने को मिलेगा।
इतना अच्छा कारोबार है, one of a kind company है, दुनिया का सबसे बड़ा कोल माइनर है। उसकी वैल्यूएशन बताता हूँ, केवल five times F Y twenty six E V EBITDA पर मिल रहा है। और इतना बढ़ने के बाद भी, यानी तकरीबन सौ परसेंट चल गया एक साल में, निफ्टी का टॉप परफॉर्मर है। इस भाव पर भी अगर आपने स्टॉक को खरीद लिया और जैसी अर्निंग्स है वैसी अर्निंग्स चलती रही तो तकरीबन छः से लेकर सात परसेंट की शानदार वैल्यूएशन ली डी जो यील्ड है आप लॉक कर लेंगे।
लेकिन ऑलरेडी इतना चल चुका है और परफॉर्मेंस नहीं आएगी तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। जैसे कि आपने कहा एक साल में सौ परसेंट से ज़्यादा चल चुका है, तो ऑलरेडी जो आगे की ग्रोथ है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ है, जैसे कि आपने बताया वो ऑलरेडी प्राइस में फैक्टर्ड इन हो चुकी है, तो यहाँ से हो सकता है कि अब ये हरे से ज़्यादा लाल में आपको नजर आए।
हम्म, लेकिन जेफरीज इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं है, मान रहे कि हरा और गहरा होगा और खरीदारी के राय दे रहे हैं पाँच सौ चालीस के टारगेट के लिए।
लेकिन सिटी की न्यूट्रल की राय है और टारगेट देखें तो चार सौ तीस रुपये का है, तो लाल ज़्यादा नज़र आ रहा है।
ओके, लाल ज़्यादा नज़र आ रहा है या हरा, दोनों के तर्क काफ़ी मजबूत थे coal india के लिए, बट आज वैसे नहीं आए,
लड़ाई बहुत कम है ऐसे, ज़्यादा किसका मूड कम है लड़ने का ऐसा? <laughs> तो मज़ा नहीं आया हमको एकदम बिल्कुल भी ऐसा कुछ है ना।
यूजुअल वाला मज़ा नहीं आया।
आज सेक्टर एनालिस्ट खड़ा है ना सामने इसके लिए।
तो आज नु अच्छा, तो तुम आज फुल फॉर्म में नहीं हो। हाँ, मैं भी सोचा था, बाकी तो क्या है अभी तक तो आशीष मैदान ही छोड़ के चले जाता है। हाँ, तो आशीष किसकी मानी जाए फिर, मतलब
सर मेरी मानी जाए।
अच्छा तुम सेक्टर एनालिस्ट हो इसलिए ओके coal india जरा शरद जी से राय लें।
हम्म।
शरद जी के इलाके की कंपनी है, शरद जी कोलकाता वाले हैं, ज़्यादातर कारोबार उनका कोलकाता ही हेडक्वार्टर भी है। शरद जी बताएं सर, coal india बुल या बेयर?
आ, मुश्किल सवाल है। आ, पहले तो नुपुर और आशीष <laughs> नहीं, नुपुर और आशीष ने जो आर्ग्यूमेंट्स दिए वो काफ़ी बढ़िया थे और मेरे हिसाब से आ, मैं भी एक न्यूट्रल स्टांस लेके ही चल रहा हूँ।
जज नहीं कर पाए आपस में लड़ाई करने के बावजूद भी।
देखिए ऑप्टिमली जो डिविडेंड यील्ड है, जिस टाइप के नंबर्स हैं और जैसा आशीष ने भी बोला कि नौ टाइम्स पे ही ट्रेड कर रहा है तो बहुत एक्सपेंसिव नहीं है। आ, पिछले तीन चार साल में ऑब्वियसली एक लोअर बैंड में ट्रेड किया ईएसजी वगैरह के ओवरहैंग में, लेकिन जो डाइवर्सिफिकेशन है वो भी ये कर रहे हैं नए एरियाज में, जो मेरे हिसाब से तीन चार साल के बियॉन्ड जहाँ कोल में बड़ा स्लो डाउन आएगा या अदर ग्रोथ नहीं आएगी तो वो सारे बिजनेसेस कंट्रीब्यूट करने लगेंगे। बट वो मेरे हिसाब से तीन चार साल डाउन द लाइन है, उसके पहले कुछ नहीं है। और नौ दस टाइम पे ऑलरेडी है, तो अभी हाल फिलहाल में पिछले तीन चार साल में जो मल्टीपल्स मिले हैं उस हिसाब से लगभग फेयरली वैल्यूड है। थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक व्यू लें तो ग्यारह बारह टाइम ट्रेड हो सकता है, तो ऑब्वियसली यहाँ से दस पंद्रह बीस परसेंट और अपसाइड बन सकती है। और प्रेफरेबल होगा कि यहाँ से करीब पंद्रह बीस परसेंट नीचे मिले तो वहाँ लें, क्योंकि रनअप काफ़ी स्टीप आया है। और कमोडिटी में खास करके कोल के लिए जो यूरोप रशिया टेंशन की वजह से, रशिया यूक्रेन टेंशन की वजह से वहाँ पे यूरोपियन डिमांड जो आई थी उसकी वजह से कोल को काफ़ी सपोर्ट मिला था। बट जिस तरीके का इलेक्ट्रो ये आपका रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस है, मुझे लगता है ग्रेजुअली कोल की डिमांड थोड़ी सबड्यूड रहनी चाहिए। तो जो नुपुर ने ई ऑक्शन वाला पॉइंट बोला वो भी काफ़ी वैलिड है कि वहाँ पे थोड़ा सा स्लो डाउन आना चाहिए। तो वो नंबर्स अगर नहीं परफॉर्म करते तो फॉरवर्ड नंबर्स में थोड़ी बहुत करेक्शन आ सकती है, बहुत मेजर कुछ नहीं आना चाहिए। तो अगर आप ऑप्टिमिस्टिक सिनेरियो लेके चलना चाहें तो यहाँ से आप पंद्रह बीस परसेंट और अपसाइड एक्सपेक्ट कीजिए। बट uh, मैं प्रेफर करूंगा कि पंद्रह बीस परसेंट, दस से पंद्रह परसेंट नीचे मिले तो वहाँ ग्रेजुअली आप पोजीशन बनाएं।
दस पंद्रह परसेंट नीचे मिले तो वहां करें खरीदारी, ये राय शरद जी की आ रही है और इसी पर राय देना चाहते हैं बंसल जी भी। जी बंसल जी बताएं सर।
अनिल जी मेरी आपत्ति, अनिल जी आपने बोला कि शरद जी के इलाके की, अनिल जी इलाके से कुछ नहीं होता। अनिल जी कोल का तो मतलब कि मैं हर वीकेंड अनिल जी सेवन करता हूँ, बारबेक्यू लगाता हूँ, वो भी प्योर अनिल जी वेज, क्योंकि मेरी बेटर हाफ अनिल जी हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है, तो पनीर आलू यही सब चीजें लगती हैं। तो कोल का सेवन तो अनिल जी हम भी डेली करते हैं, चाहे हम, हम कोल, कोल के इलाके के नहीं है, बट घर पे अनिल जी कोयला आता है अनिल जी।
वो कौन खाता है? ये जो आप बारबेक्यू लगाते हैं, जो आप बारबेक्यू लगाते हैं, आप कोल का सेवन करते हैं, आप बता रहे हैं, तो फिर जो आलू और पनीर ये भूनते हैं वो कौन खाता है?
और मेरा
अगर आप कोयला खाते हैं तो? नहीं, मासूम सा सवाल आ गया ऐसा।
अनिल जी अनिल जी कोयला नहीं खाता, मैं भी वही खाता हूँ अनिल जी, बट मैं अच्छे वाला अनिल जी, मेरा वो चालू वाला बारबेक्यू नहीं अनिल जी, कोल को कंज्यूम करता हूँ अनिल जी, सेवन का मतलब है थोड़ा कि कोयला को खा रहा हूँ अनिल जी।
आपने बोला ना मैं कोल का सेवन करता हूं। वही तो मैं बोल रहा हूँ, कंज्यूम करते हो।
कोयले पे अनिल जी वो पनीर आलू हाँ हाँ पनीर आलू मशरूम अनिल जी, और बारबेक्यू भी अनिल जी वो चालू टाइप का नहीं है, मतलब कि प्रॉपर बारबेक्यू है।
हाँ।
मतलब कि कुणाल जी तो अकेले अनिल जी उठा भी नहीं पाए, दो व्यक्ति चाहिए मतलब कि उसको मैनेज करने के लिए, सेट करने के लिए अनिल जी, और फैमिली एंड फ्रेंड्स अनिल जी, और कुणाल जी को तो मैंने।
ये पता नहीं अभी इसे ये सब चीज़ों ये सब चीज़ों पे हम भरोसा नहीं करते। अब मैं कोई किसने देखा क्या मालूम कि न मुझे पता न कुणाल जी को पता।
किस क्या माना हाँ।
कभी बुलाओ और प्योर वेजिटेरियन है तो बुलाओ, फिर पक्का खिलाओ तो पता चले।
तब पता चले एग्जैक्टली।
हाँ, प्योर वेजिटेरियन में तो मेरे कुणाल जी आ भी जाएंगे। जी सुमित जी।